जय हिंद doston, Swagat hai apne is YouTube channel पर। doston आज के इस वीडियो में हम कक्षा दस के विद्यार्थियों के लिए गृह विज्ञान के महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्न लेकर आए जो परीक्षा दृष्टि से वेरी इंपॉर्टेंस रहेगा। तो देर न करते हुए चलिए doston देखते हैं। पहला क्वेश्चन है कि जो है बर्फ की टोपी का प्रयोग कब किया जाता है। चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, तो सही जवाब इसमें बच्चों हो जाएगा तीव्र ज्वर। जब तीव्र ज्वर हो जाता है तो बर्फ की टोपी का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है पुलटिस का प्रयोग किया जाता है। पुलटिस का प्रयोग कब किया जाता है? बच्चों फूड़ी फुंसी को सेक देने के लिए पुलटिस का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है रोगी के शरीर का स्पंज किया जाता है। रोगी के शरीर का, का स्पंज किया जाता है उसे गर्म करने के लिए, ठंडा करने के लिए, सफाई करने के लिए, उपयुक्त सभी कार्यों के लिए। तो बच्चों सही चार का सही जवाब घा हो जाएगा, उपयुक्त सभी कार्यों के लिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। गर्म सेक का प्रयोग कब किया जाता है अथवा गर्म सेक किन अवस्थाओं में दी जाती है? तो बच्चों यहाँ सही जवाब जो है पाँच का क्या हो जाएगा, का हो जाएगा, तीव्र दर्द में जो है प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है स्प्लिट का प्रयोग कब करना चाहिए? तो स्प्लिट का प्रयोग कब करना चाहिए doston? स्पंज के बाद जो है स्प्लिट का प्रयोग करना चाहिए। चलिए बच्चों अगला क्वेश्चन लेके देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन नंबर सात है कि जो है पुलटिस, पुल्टी लग, पुलटिस लगने से क्या लाभ होता है? पुलटिस लगने से जो है क्या लाभ होता है? तो सात सही जवाब क्या हो जाएगा बच्चों, दर्द को कम करता है। अगला क्वेश्चन है कि बर्फ की टोपी का प्रयोग करते हैं, बर्फ की टोपी का प्रयोग करते हैं कब? तो आठ का सही जवाब क्या बच्चों, क्या हो जाएगा, ठंडी सेक देने के लिए। अगला क्वेश्चन है कि भपारा लेने का लाभ है, भपारा ले-, लेने का क्या लाभ है? तो नौ का सही जवाब क्या हो जाएगा बच्चों, का हो जाएगा, सिकाई करना। दसवां है गर्म शुष्क सेक की सर्वोत्तम विधि है। गर्म शुष्क सेक की सर्वोत्तम विधि क्या है? दस सही जवाब बच्चों हो जाएगा, क्या हो जाएगा, रबर की बोतल से सेकना। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है रोगी को स्पंज किस स्थान पर कराना चाहिए? रोगी को जो है स्पंज किस स्थान पर जो है कराना चाहिए doston? तो ग्यारह का सही जवाब क्या हो जाएगा बच्चों, क्या हो जाएगा, खुले स्थानों पर। गर्म पानी की बोतल प्रयोग की जाती है शुष्क सेक में, सुखवास सेक में, तर सेक में, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो बारह का सही जवाब क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा, शुष्क सेक में। चलिए हम लोग अगला क्वेश्चन देखेंगे। अस्थि निर्माण के लिए आवश्यक है, अस्थि निर्माण के लिए क्या आवश्यक है? तो दो का सही जवाब बच्चों गा हो जाएगा, कैल्शियम। यानी हड्डी निर्माण के लिए क्या आवश्यक है, कैल्शियम मोस्ट इम्पोर्टेंस है, आवश्यक है। अगला क्वेश्चन है, जोड़ उतर जाने पर पहचान का लक्षण है। तो तीन का सही जवाब क्या हो जाएगा? घा हो जाएगा। उपयुक्त सभी, जोड़ का स्थिर हो जाना, जोड़ के पास असहनीय पीड़ा, उतरे भाग का निष्क्रिय हो जाना, उपयुक्त सभी हो जाएगा। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। मोच का कारण है, मोच का कारण क्या है? तो चार का सही जवाब क्या बच्चों हो जाएगा? घा हो जाएगा। स्नायुओं का टूट जाना अथवा खिंच जाना मोच का कारण है, स्नायुओं का टूट जाना अथवा खिंच जाना। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फाइव है, अस्थियों को टूट जाने को कहते हैं। अस्थियों टूट जाने को क्या कहते हैं? तो पाँच को सही जवाब खा हो जाएगा, अस्थि भंग। सही जवाब बच्चों यहाँ खा हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, अग्रबाहु की हड्डी टूटने पर प्राथमिक उपचार करेंगे। अग्रबाहु की हड्डी टूटने पर प्राथमिक उपचार करेंगे तो यहाँ सही जवाब हो जाएगा, खपच्चियों पर रुई रखकर बांध देंगे। अगला क्वेश्चन है, अस्थिभंग का सर्वोत्तम उपचार है। अस्थिभंग का सर्वोत्तम उपचार क्या है? दोस्तों सही जवाब को सात का सही जवाब जो है घा हो जाएगा। उपयुक्त सभी, चोटिल भाग को सहारा दिया जाए, घायल को हिलाया ना जाए, टूटे भाग पर हड्डी का प्रयोग किया जाए, उपयुक्त सभी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन नंबर आठ है, मोच का लक्षण है अथवा मोच की पहचान है। तो आठ का सही जवाब क्या बच्चों हो जाएगा? घा हो जाएगा। <clears throat> सूजन होना, पीड़ा होना, मांसपेशियों की खिंचाव, इनमें से सभी। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर नाइन है, हड्डी टूटने का प्रमुख कारण क्या है? हड्डी टूटने का प्रमुख कारण क्या है? तो नौ का सही जवाब दोस्तों हो जाएगा घा हो जाएगा असावधानी। यहाँ सही जवाब घा हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। क्वेश्चन नंबर दस है, हड्डियों का कड़ापन किस तत्व के कारण होता है? हड्डियों का कड़ापन किस तत्व के कारण होता है? तो दस का सही जवाब दोस्तों क्या हो जाएगा? का हो जाएगा कैल्शियम के कारण। ग्यारह नंबर है, मोच आने पर निम्न में से किसका प्रयोग करते हैं? मोच आने पर जो है किसका प्रयोग करते हैं? तो बच्चों ग्यारह का सही जवाब क्या हो जाएगा? खा हो जाएगा, आयोडेक्स का प्रयोग करते हैं। बारह नंबर है, हड्डियाँ किस तत्व से मजबूत होती हैं? हड्डियाँ जो है किस तत्व से मजबूत होती हैं? तो बारह का सही जवाब क्या हो जाएगा, कैल्शियम से मजबूत होती है। चलिए हम लोग तेरह नंबर देखेंगे। कौन सी वस्तु का प्रयोग अस्थिभंग में अधिक रक्तस्राव रोकने के लिए किया जाता है? कौन सी वस्तु का प्रयोग अस्थिभंग में अधिक रक्तस्राव रोकने के लिए किया जाता है? तो तेरह का सही जवाब क्या हो जाएगा? खा हो जाएगा, टूर्निकेट का प्रयोग। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग जो है, अस्थि भंग के लक्षण है। अस्थि जो है भंग के क्या लक्षण है? तो बच्चों चौदह का सही जवाब क्या हो जाएगा? घा हो जाएगा। उपयुक्त सभी, यानी अंग निष्क्रिय हो जाता है, दर्द होता है, सूजन आ जाती है, उपयुक्त सभी हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला क्वेश्चन देखेंगे अब।
निम्न निम्न प्रश्नों में से प्रत्येक के चार संभावित उत्तर दीजिए। नंबर एक, मानव शरीर में मानव शरीर में कितने जोड़े होते हैं? मानव शरीर में जो है कितने जोड़े होते हैं? तो बच्चों एक का सही जवाब क्या हो जाएगा? का हो जाएगा दो। मानव शरीर में दो जोड़े होते हैं। मनुष्य के कंकाल में अस्थियों की कुल संख्या कितनी होती है? मनुष्य के कंकाल में अस्थियों की संख्या जो है कुल कितनी होती है? तो दो सौ छः दोस्तों। क्वेश्चन नंबर थ्री है, चेहरे में कुल कितनी हड्डियाँ होती हैं? चेहरे में कुल कितनी हड्डियाँ होती हैं? तो तीन का सही जवाब क्या हो जाएगा? हो जाएगा चौदह हड्डियाँ होती हैं। चेहरे में कुल जो है चौदह हड्डियाँ होती हैं। अगला क्वेश्चन है, अचल संधि अचल संधि कहाँ पाई जाती है? अचल संधि कहाँ पाई जाती है? तो दोस्तों चार सौ क्या हो जाएगा? क्या हो जाएगा? <clears throat> खोपड़ी कपाल में, खोपड़ी में जो है पाई जाती है अचल संधि। क्वेश्चन नंबर फाइव है, कंधे में किस प्रकार की संधि होती है? कंधे में जो है किस प्रकार की संधि होती है? गेंद और प्यालेदार संधि। खूंटी संधि पाई जाती है, खूंटी संधि पाई जाती है तो ये दोस्तों जो है खोपड़ी में पाई जाती है। मानव कशेरुक कशेरुकी में वसी कशेरुकों की संख्या कितनी होती है? तो कितनी होती है दोस्तों? बारह होती है। अगला क्वेश्चन है, मुक्त पशुरकाएँ होती हैं नौवीं तथा दसवीं, पहली तथा दूसरी, पांचवीं से छठी, ग्यारहवीं तथा बारहवीं। तो आठ का सही जवाब दोस्तों क्या हो जाएगा? घा हो जाएगा ग्यारहवीं तथा बारहवीं। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन नंबर नौ है, खोपड़ी में कितनी अस्थियाँ पाई जाती हैं? खोपड़ी में जो है कितनी अस्थियाँ पाई जाती हैं? तो बच्चों जो है सही जवाब आठ हो जाएगा। खोपड़ी में आठ अस्थियाँ पाई जाती हैं। कशेरुक दंड की कशेरुकाएँ पाई जाती हैं, कशेरुक दंड की कशेरुकाएँ पाई जाती हैं। तो दस का सही जवाब क्या हो जाएगा? घा हो जाएगा तैंतीस। कंदुक कलिका संधि का एक उदाहरण है। कन्नु कंदुक कलिका खलिका संधि का एक उदाहरण क्या है? तो ग्यारह सही हो दोस्तों गा हो जाएगा बाह की कंधे के साथ संधि। मानव में ग्रीवा कस कशेरुकाओं की संख्या होती है। मानव में ग्रीवा कशेरुकाओं की संख्या कितनी होती है? तो बारह का सही जवाब बताना है आपको, गा हो जाएगा दोस्तों सात। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग जो है, घुटना किस प्रकार की संधि का उदाहरण है? घुटना जो है किस प्रकार की संधि का उदाहरण है? चूलदार जोड़। सही जवाब यहाँ खा हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौदह है, खूंटी धुराग्र संधि पाई जाती है तो ये दोस्तों कोहनी में पाई जाती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई वर्षों परीक्षाओं में पूछा जा रहा है। मानव शरीर में पसलियों की संख्या होती है, मानव शरीर में जो है पसलियों की संख्या कितनी होती है दोस्तों? चौबीस होती है। बहुत बार परीक्षाओं में पूछा गया है कि मानव शरीर में पसलियों की संख्या कितनी होती है, तो चौबीस होती है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सोलह है, बचपन में मेरुदंड में हड्डियां पाई जाती हैं अथवा मेरुदंड में कुल कितने प्रकार की अस्थियां पाई जाती हैं? तो बच्चों सोलह का सही क्या हो जाएगा? का हो जाएगा तैंतीस। कितनी अस्थियां पाई जाती हैं? तैंतीस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कपाल में कितनी हड्डियां पाई जाती हैं? कपाल में जो है कितनी हड्डियां पाई जाती हैं? तो दोस्तों सही जवाब क्या हो जाएगा? यहाँ घा हो जाएगा आठ। किस पोषक तत्व में जो है अस्थियां मजबूत होती है अथवा किस तत्व के कारण हड्डियां मजबूत होती हैं? तो आपको बताना है अठारह। सही जवाब बच्चों खा हो जाएगा कैल्शियम। मानव शरीर की संरचनात्मक इकाई है पेशी, ऊतक, कोशिका, रक्त। मानव शरीर की संरचनात्मक इकाई क्या है? तो यहाँ सही जवाब होगा गा हो जाएगा कोशिका। अगला क्वेश्चन है, कोहनी का जोड़ संधि कौन सा जोड़ा कहलाता है? कोहनी का जोड़ संधि कौन सा जोड़ा कहलाता है? तो बीस हो जाएगा क्या हो जाएगा? खा हो जाएगा कब्जेदार जोड़ हिंज संधि। अगला क्वेश्चन है, रीढ़ की हड्डी में कितने कशेरुकाएँ पाई जाती हैं? तो बच्चों एक सही जवाब क्या हो जाएगा? हो जाएगा छब्बीस। ऊपरी बाहु की अस्थि है, तो बाईस सही जवाब क्या हो जाएगा बच्चों? का हो जाएगा अंश फलक। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्न, रोगी का भोजन होना चाहिए। रोगी का भोजन कैसा होना चाहिए दोस्तों? तो सही जवाब क्या हो जाएगा? गा हो जाएगा सुपाच्य भोजन। प्रोटीन पाया जाता है दूध में, चावल में, संतरा में, चीनी में। तो प्रोटीन किसमें पाया जाता है? सही जवाब क्या है दोस्तों? दूध में। प्रोटीन पाया जाता है किसमें? दूध में पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, किसी भी रोग में कमजोर हुए व्यक्ति को स्वास्थ्य लाभ के लिए देना चाहिए। तो सही जवाब यहाँ का हो जाएगा पौष्टिक सुपाच्य तथा हल्का भोजन। पौष्टिक सुपाच्य तथा हल्का भोजन देना चाहिए। अगला क्वेश्चन है कि मलेरिया मलेरिया बुखार के समय जब ज्वर ना हो तो भोजन देना चाहिए, पौष्टिक तथा संतुलित भोजन देना चाहिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों हम लोग, अतिसार के रोगी को कैसा भोजन देना चाहिए? अतिसार के रोगी को कैसा भोजन देना चाहिए? तो फाइव का सही जवाब क्या हो जाएगा? खा हो जाएगा तरल भोजन देना चाहिए। अतिसार जिसे दोस्तों टाइफाइड बोला जाता है, अतिसार के रोगी कैसा भोजन? तरल भोजन देना चाहिए।
चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। चावल का पानी दिया जाता है, चावल का पानी दिया जाता है तो अतिसार के रोगी को। सही जवाब जो है खा हो जाएगा, अतिसार के रोगी को दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है, कब्ज के रोगी का आहार है। नंबर सात देखेंगे हम लोग जो है, कब्ज के रोगी का आहार क्या है? रेशेदार पदार्थ। क्वेश्चन नंबर एट है, आहार में कार्बोहाइड्रेट का अधिक सेवन नहीं करना चाहिए जो है मधुमेह में, जिसको डायबिटीज बोला जाता है दोस्तों, शुगर वगैरह। आहार में कार्बोहाइड्रेट का अधिक सेवन नहीं करना चाहिए जिसके मधुमेह हो जाए, जिसके शुगर हुआ हो। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, क्वेश्चन नंबर लू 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 लगने पर रोगी को पीना चाहिए अथवा लू से प्रभावित व्यक्ति को किस प्रकार का पेय पदार्थ दिया जाता है? तो नौ का सही जवाब क्या होगा दोस्तों? गा हो जाएगा, आम का पना। सही जवाब यहाँ जो है गा हो जाएगा। अतिसार के रोगी को किस प्रकार का आहार देना चाहिए? अतिसार के रोगी को किस प्रकार का आहार देना चाहिए? तो दस का सही जवाब क्या हो जाएगा? गा हो जाएगा, नरम व तरल आहार। अगला क्वेश्चन है कि मलेरिया के रोगी को देना चाहिए दूध, भोजन, दही, इनमें से कुछ नहीं। तो बच्चों यहाँ ग्यारह का सही जवाब क्या हो जाएगा? हो जाएगा दूध। मलेरिया के रोगी को देना चाहिए, क्या देना चाहिए? दूध देना चाहिए। क्षय रोग के रोगी को कौन सी वस्तु हानि पहुंचाती है अथवा क्षय रोगी को क्या नहीं देना चाहिए? तो यहाँ सही जवाब क्या हो जाएगा बच्चों? बारह का सही जवाब खा हो जाएगा, मिर्च मसालेदार भोजन, ये जो है हानि पहुंचाती है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। फटे दूध का पानी किस रोग, रोगी को दिया जाता है? फटे दूध का पानी किस रोगी को दिया जाता है? तो बच्चों तेरह का सही जवाब क्या हो जाएगा? का हो जाएगा, मियादी बुखार। उत्तम स्वास्थ्य का प्रतीक है, उत्तम स्वास्थ्य का प्रतीक क्या है? तो <clears throat> चौदह का सही जवाब बताना है आपको, घा हो जाएगा इनमें से सभी, यानी चमकीली आंखें, सुंदर बाल, मजबूत मांसपेशियां, उपयुक्त सभी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गाजर पपीता और आम से मिलता है। गाजर पपीता और आम से मिलता है अथवा गाजर उत्तम स्रोत है। तो पंद्रह का सही जवाब क्या हो जाएगा? हो जाएगा दोस्तों विटामिन ए। विटामिन ए का जो है उत्तम स्रोत है, यानी विटामिन ए कहाँ प्राप्त होती है? गाजर से भी, पपीता से भी, आम से, इन तीनों से जो है विटामिन ए मिलती है। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे।
भोज्य पदार्थों में ऊर्जा का प्रमुख साधन है। भोज्य पदार्थों में ऊर्जा का प्रमुख साधन क्या है? चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, आपको बताना है। सही जवाब दोस्तों क्या हो जाएगा? कार्बोहाइड्रेट। अगला क्वेश्चन है, दूध को उबालने पर निम्नलिखित में से क्या नष्ट हो जाता है? तो दो का सही जवाब क्या हो जाएगा दोस्तों? खा हो जाएगा उसके सूक्ष्म जीव। दूध को उबालने पर उसके सूक्ष्म जो छोटे छोटे जीव होते हैं वो नष्ट हो जाते हैं। भोजन पकाने की विधियां हैं। तीन का सही जवाब क्या आएगा दोस्तों? उबालना, तलना, भाप द्वारा, उपयुक्त सभी, उपयुक्त सभी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। विटामिन डी की कमी से बच्चों को कौन सा रोग हो जाता है? तो बहुत सरला क्वेश्चन है, रिकेटस। विटामिन डी कमी से बच्चों में जो कौन सा रोग हो जाता है? रिकेटस रोग हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, किस प्रकार के भोजन रोगों से बचाते हैं? किस प्रकार से भोजन रोगों को जो है रोगों से बचाते हैं? तो जो है ताज़े मौसमी फल एवं हरी सब्जियां। क्वेश्चन नंबर छः है, क्वेश्चन नंबर छः बच्चों, खट्टे फलों मुख्य विटामिन कौन सी होती है? तो विटामिन सी। सही जवाब जो है गा हो जाएगा। विटामिन डी का स्रोत है दालें, सूर्य किरणें, खट्टे फल, सब्जियां। तो सात सही बच्चों खा जाए सूर्य की किरणें। सुबह सुबह जब सूर्य किरणें निकलती हैं तो उससे हम लोग को विटामिन डी प्राप्त होती है, इससे हम लोग हड्डी हड्डियाँ वगैरह मजबूत होती हैं। हमेशा नहीं दोस्तों, जब सुबह सुबह सूर्य किरणें निकलनी हो। प्रोटीन का स्रोत है दाल, अंडा, मछली, इनमें से कोई नहीं। तो आठ का है सही जवाब क्या हो जाएगा? घा हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। प्रोटीन का स्रोत है दालें, अंडा, मछली, इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन नंबर नौ है, शरीर के निर्माण में सहायक है अथवा शरीर की वृद्धि में सहायक है। प्रोटीन, वसा, विटामिन, कार्बोहाइड्रेट। तो बच्चों यहाँ नौ का सही जवाब क्या हो जाएगा? का हो जाएगा <clears throat> प्रोटीन। शरीर के निर्माण में सहायक है, शरीर की वृद्धि में सहायक क्या है? प्रोटीन है। प्रोटीन का मुख्य स्रोत है चावल, चीनी, दूध, अंगूर। तो बच्चों दस का सही जवाब क्या हो जाएगा यहाँ? <clears throat> दस का सही जवाब क्या हो जाएगा? घा हो जाएगा, अंगूर। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, अंडे में पर्याप्त मात्रा में होता है प्रोटीन, आयरन, कार्बोहाइड्रेट, विटामिन। सही जवाब हो जाएगा ये हो जाएगा प्रोटीन। विटामिन सी की प्राप्ति का स्रोत है दूध, दालें, मक्खन, नींबू, खट्टे फल। तो बारह का सही जवाब दोस्तों खा हो जाएगा नींबू अथवा खट्टे फल। देखो कई वर्षों परीक्षा में पूछा जा रहा है। कौन सा पोषक पदार्थ लेने से तुरंत ऊर्जा मिलती है? विटामिन, ग्लूकोज, प्रोटीन, खनिज लवण। तेरह का सही जवाब क्या हो जाएगा? तेरह का खा हो जाएगा ग्लूकोज, यानी नौ को हाँ कर दे पीते ही।
सब्जियों को जो है धोना चाहिए छीलने से पहले, छीलने के बाद, काटने के बाद, प्रत्येक बार। तो दोस्तों चौदह का सही जवाब क्या हो जाएगा? का हो जाएगा छीलने से पहले। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? रतौंधी, स्कर्वी, बेरी बेरी, त्वचा। तो पंद्रह सही क्या बच्चों? रतौंधी हो जाएगा। का हो जाएगा? रतौंधी। विटामिन ए कमी से कौन सा रोग हो जाता है? रतौंधी। इसीलिए गाजर वगैरह खाना खाना चाहिए। विटामिन ए सबसे अधिक मात्रा में किस फल में पाया जाता है? विटामिन ए आपको बताना है सबसे अधिक मात्रा में किस फल में पाया जाता है? केला, पपीता, सेब, आंवला। तो बच्चों यहाँ सोलह का सही जवाब क्या हो जाएगा? खा हो जाएगा पपीता। भोजन पकाने की सर्वोत्तम विधि है उबलना, भूनना, तलना, बेकिंग। तो सत्रह का सही जवाब क्या हो जाएगा? का हो जाएगा उबालना। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, रतौंधी रोग किस विटामिन कमी से होता है? रतौंधी रोग जो है किस विटामिन की कमी से होता है? तो दोस्तों अठारह का सही जवाब हो जाएगा गा हो जाएगा विटामिन ए के कमी से। पोषक तत्व नष्ट हो हो जाते हैं, पोषक तत्व जो है नष्ट हो जाते हैं भाप द्वारा पकाने से। विटामिन ए का उत्तम स्रोत क्या है? विटामिन ए का जो है उत्तम स्रोत क्या है? दोस्तों बीस सही जवाब क्या हो जाएगा? घा पीली और हरी सब्जियां। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, भोजन परोसने के लिए प्रयोग करना चाहिए अथवा भोजन परोसने के लिए प्रयोग करना चाहिए। तो इक्कीस के यहाँ सही जवाब क्या हो जाएगा? साबुन एवं पानी से परोसने वाला चम्मच। सही जवाब यहाँ जो है इक्कीस का सही जवाब जो है खा हो जाएगा दोस्तों। प्रोटीन पाया जाता है मिठाई में, दालों में, संतरा में, आलू में। तो दोस्तों हम लोग जानते हैं कि जो प्रोटीन होता है सबसे ज़्यादा दाल में पाया जाता है। हम्म, खाना खाने से पहले हाथ धोना चाहिए, राख से, आप से, पानी से, साबुन एवं पानी से। तो यहाँ तेईस का सही जवाब क्या हो जाएगा? घा साबुन एवं पानी से। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत क्या है? दूध, हरी सब्जियां, दाल और खट्टे फल। तो बच्चों सही जवाब जो है घा हो जाएगा, खट्टे फल हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग जो है, अगला क्वेश्चन बच्चों क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, प्रोटीन का मुख्य काम क्या है? प्रोटीन का मुख्य काम होता है शरीर की वृद्धि एवं विकास।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, भोजन पकाने से कौन सी विधि पौष्टिक तत्वों को सुरक्षित रखती है? तो अट्ठाईस का सही जवाब क्या हो जाएगा? का हो जाएगा। अट्ठाईस का का हो जाएगा भाप द्वारा पकाना। विटामिन सी का उत्तम स्रोत क्या है? केला, चावल, दूध, आंवला। तो दोस्तों <clears throat> विटामिन सी का सबसे उत्तम उत्तम स्रोत जो है आंवला होता है। सबसे ज़्यादा विटामिन सी इसी में पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, लौह तत्व की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? तो लौह तत्व की कमी से जो है एनीमिया नामक रोग हो जाता है। सही जवाब खा हो जाएगा। दूध में कौन सी विटामिन नहीं पाई जाती है? दूध में कौन सी विटामिन नहीं पाई जाती है? तो इकतीस का हो जाएगा विटामिन के। विटामिन डी भी पाई जाती है, विटामिन ए भी पाई जाती है, सी पाई, लेकिन के नहीं पाई जाती है। बत्तीस है, खाद्य पदार्थों का संरक्षण किया जा सक-, सकता है <clears throat> राशनी में रखकर, सुखाकर, तेल व नमक द्वारा। सही जवाब बच्चों घा हो जाएगा इनमें से सभी के द्वारा। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, कौन सा विटामिन जल में घुलनशील है? कौन सी विटामिन जो जल में घुल जाती है? तो बच्चों तैंतीस का सही जवाब क्या हो जाएगा? तैंतीस का सही जवाब घा हो जाएगा विटामिन के। यहाँ पूछ रहा है कि कौन सा विटामिन जल में घुलनशील है? विटामिन के। दोस्तों सूर्य की रोशनी हमें देती है vitamin C, vitamin A, vitamin D, इनमें से कोई नहीं। तो चौंतीस सही जवाब क्या होगा? विटामिन डी दोस्तों देती है। अगला क्वेश्चन है कि उत्तम स्वास्थ्य का प्रतीक है सुंदर बाल, चमकीली आंखें, मजबूत मांसपेशियां, इनमें से सभी। तो दोस्तों पैंतीस का सही जवाब क्या हो जाएगा? इनमें सभी हो जाएगा, यानी सुंदर बाल, मजबूत मांसपेशियां, चमकीली आंखें, उपयुक्त सभी हो जाएगा। भोजन पकाने में किसका प्रयोग हानिकारक होता है? पानी, चीनी, सोडा, नमक। तो छत्तीस का सही जवाब क्या हो जाएगा? खा हो जाएगा सोडा। किसी भी भोज्य पदार्थ से प्राप्त ऊर्जा को नापने की इकाई है ग्राम, डिग्री, औंस, कैलोरी। तो बच्चों सैंतीस सही जवाब क्या हो जाएगा? जो है घा हो जाएगा कैलोरी। किसी भी भोज्य पदार्थ से प्राप्त ऊर्जा को माप नापने की इकाई को कैलोरी बोला जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, क्वेश्चन नंबर लास्ट है आज का। विटामिन बी सबसे अधिक पाया जाता है। विटामिन बी सबसे अधिक पाया जाता है अंकुरित अनाज में। अंकुरित अनाज में विटामिन बी सबसे अधिक पाया जाता है। तो दोस्तों ये थे मोस्ट इम्पोर्टेंट सौ क्वेश्चन कक्षा दस के विद्यार्थियों के लिए गृह विज्ञान के।